जब आंधी शांत हो जाती है तभी मालूम होता है कि कितना नुखसान हुआ है इसलिए क्रोध कितुलना आंधी से की जाती है वह लोग कभी किसी के नहीं होते जो दोस्त और रिष्टो कपरों की तरह बदलते हैं मोह में हम बुराईया नहीं देख पाते और ग्रीना में हम अच्छाईया नहीं देख पाते देखा हुआ शपना सपना ही रह जाता है जब तक व्यक्ति अपना पसीना नहीं बहाता है बुरे बक्त में भी एक अच्छाई होती है जैसे ही ये आता है फालतू के दोस्त जिन्दी से दूड़ हो जाते हैं भुखा पेट, खाली जेब और जूठा प्रेम इनसान को जीवन में बहुत कुछ सिखा जाता है दो पल के गुस्य से प्यार भरा रिष्टा बिखड जाता है होज जब आता है तो वक्त निकल जाता है जीतने का मज़ा तब ही आता है जब सभी आपके हारने का इंतजार कर रहे हो जिन्दगी समझ आ गई तो अकेले में मेला और ना समझ आई तो मेले में अकेला अगर हम हमारे जिन्दगी सिर्कल के बारे में सोचने में निकाल देंगे तो हम हमारे जिन्दगी के अहम पलों को नहीं जी पाएंगे बहुत खुश किश्मत होते हैं वे लोग जिने समय और समझ एक साथ मिलती है क्योंकि अक्सर समय पर समझ नहीं आती और जब समझ आती है तो समय हाथ से निकल जाता है पडिवर्तन कभी पीडा दायक नहीं होता केवल पडिवर्तन का विरूद पीडा दायक होता है धन से वेशक गड़ी रहो पर दिल से रहना धनवान क्योंकि अकसर जोपड़ी पे लिखा होता है सू स्वागतम और महल वाली लिखते हैं कुट्ते से साबधान झाल